नेक्स्ट वीडियो के लिए लाइक टारगेट हंड्रेड है। जैसे ही इस वीडियो पर हंड्रेड लाइक्स का टारगेट कंप्लीट हो जाएगा, आप लोगों को नेक्स्ट एपिसोड मिल जाएगा। धन्यवाद।
चार साल ये सुनने के साथ ही अधिकार हैरानी से विक्रांत को देखने लगता है और उसे हैरानी से देखता पाकर विक्रांत हंसते हुए कहता है, अरे क्या करूं यार, कोई तो परमानेंट होनी चाहिए ना, मेरे पास कोई दूसरी ढूंढने का टाइम नहीं है, इसलिए साइना मेरी परमानेंट टाइम पास है, बाकी इसके अलावा जो कोई भी है वह आती जाती रहती हैं, क्योंकि मैं साइना को छोड़कर दूसरी ढूंढने के बारे में सोच रहा हूँ, लेकिन उसके जैसे मुझे कोई मिल ही नहीं रही है। अच्छा चल रहा है तो आप उसे छोड़ क्यों रहे हैं? अधिकार कहता है। तो विक्रांत ने सिगरेट के एक और धुएं को हवा में उड़ाते हुए कहा, अरे वह मेरे पीछे हाथ धोकर पड़ी है, शादी कर लो, शादी कर लो, शादी कर लो, तो फिर आप उससे शादी कर लीजिए। अधिकार बेफिक्री के साथ कहता है। तो विक्रांत ने अपनी एक आईब्रो उठाए और भड़कते हुए उसे देखकर कहने लगा, तुम पागल हो गए हो क्या? कॉमेडी सूझ रही है तुम्हें? अधिकार सच में हंस देता है और हाँ में सर हिलाते हुए कहता है, ये सच में ही बहुत अच्छी कॉमेडी है। वैसे क्या आपकी वाइफ को इस बारे में पता है? मतलब आपका टाइम पास और आपका परमानेंट टाइम पास, क्या वह इन दोनों के बारे में जानती है? उसे सब कुछ बहुत अच्छी तरह से पता है। मेरी एक्स से लेकर मेरी मिस्ट्रेस तक और मेरी बेड पार्टनर से लेकर मेरी ऑफिस पार्टनर तक वह सबके बारे में जानती है। विक्रांत ने यह बात बहुत बेफिक्री के साथ कही थी, जैसे कि यह कोई बड़ी बात नहीं है। अधिकार मौके की नज़ाकत को समझते हुए आगे कहता है, इसका मतलब यह है कि अगर आपकी वाइफ पहले से ही आपके और आपके अफेयर्स के बारे में सब कुछ जानती है, फिर तो आपके और उसके बीच प्रॉब्लम्स और बढ़ जाती होगी। मतलब एक तो वैसे ही वह आपको छोड़कर जा चुकी है और सब जानने के बाद तो उसका वापस आने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। उस बीच की इतनी हिम्मत नहीं है जो मेरे सामने आवाज़ उठाकर मुझसे बात करें। मैंने उसे सब कुछ दिया, अपनी बीवी होने का रुतबा दिया, उसके बाद भी वह मुझसे तलाक मांग रही है। विक्रांत एक घिन भरे एक्सप्रेशन के साथ कहने लगता है। तो अधिकार मुस्कुराते हुए कहता है, तो क्या आप उसे तलाक दोगे? इतना सब कुछ होने के बाद आपको लगता है वह आपको पसंद करती होगी? मतलब अगर उसका किसी के साथ अफेयर रहता तो आप भी उसके साथ ऐसा ही व्यवहार करते हैं, तो फिर इसमें गलत ही क्या है? अधिकार ने जब ये कहा तो विक्रांत के चेहरे पर गुस्सा आ जाता है और वह गुस्से में घूरकर अधिकार को देखने लगता है। अधिकार बेफिक्री के साथ कहता है, अरे इसमें इतना नाराज क्यों हो रहे हो? मैं तो बस जेन्युइनली पूछ रहा हूँ। अचानक से विक्रांत के चेहरे पर एक तिरछी मुस्कान आ जाती है और उसने अधिकार को देखते हुए कहा, तुम्हें सच में लगता है कि यह चीज़ काम करेगी? ऐसा नहीं है अधिकार, शायद तुम भूल रहे हो कि तुम्हारे और मेरे अंदर एक ही खून है। कहने के लिए तो हम सौतेले भाई हैं, लेकिन जिस तरीके से हमारा रिश्ता जुड़ा हुआ है उसका हम दोनों के रिश्ते पर कोई असर नहीं पड़ा है। हाँ, मैं बिजनेस में तुमसे आगे हूँ और तुमसे बेहतर भी हूँ, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि मैं ये बात भूल गया हूँ कि तुम्हारे अंदर भी मेरे बाप का खून है। अचानक से अधिकार के हाथ रुक जाते हैं और वह घूरकर विक्रांत को देखने लगता है। विक्रांत भी कंधे ऊंचकाकर बेफिक्रे के साथ कहता है, मैं बस तुम्हें यह बात समझने की कोशिश कर रहा हूँ।
तुम्हारा और मेरा अस्तित्व एक ही डोर से बंधा हुआ है। तुम्हें पता है मैं तब दस साल का था, जब पिताजी का अफेयर तुम्हारी माँ के साथ था। जब मेरी माँ को इस बारे में पता चला तो उन्होंने कुछ खास रिएक्ट नहीं किया। यहाँ तक कि मुझे लगा कि शायद वह पापा को छोड़ देगी और उनसे अलग हो जाएगी। पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। शाम को उन्होंने बहुत सारी शॉपिंग की, बहुत सारे डायमंड खरीदे और अपने कमरे में बैठकर खुद को सजाने लगी। पापा जब घर आए तो मैंने उनसे सवाल किया कि माँ ने आपसे कोई सवाल क्यों नहीं किया। तो उन्होंने मुझे एक बात बताई थी, वही बात मैं आज तुम्हें बताने जा रहा हूँ। उन्होंने मुझे ये कहा था कि औरत को इस दुनिया में सबसे ज़्यादा अधिक प्यारा पैसा है। अगर तुम उसे पैसा दोगे तो वह तुमसे कभी कोई सवाल नहीं करेगी, वह तुम्हारी हर एक गलती को माफ़ कर देगी। यही माँ ने भी किया था। जब उन्होंने पापा को तुम्हारी माँ के साथ देखा तो वह पापा से सच में लड़ना चाहती थी, पर बदले में पापा ने उन्हें बहुत सारी शॉपिंग करवाई, उन्हें हीरो के महंगे सेट दिलवाए और उन खूबसूरत गहनों को देखकर मेरी माँ ने पापा की गलती को भुला दिया। विक्रांत अधिकार को देखकर आगे कहता है, मैं भी पापा की इसी थ्योरी को फॉलो करता हूँ। वह लड़कियाँ जो मेरे गले पने लगती है, मैं उन्हें उनकी औकात से बढ़कर पैसे दे देता हूँ और वह चुपचाप मेरा पीछा छोड़ देती है। लेकिन राही के मामले में ऐसा नहीं है। सच में, अधिकार कहता है तो विक्रांत एक फ्रस्ट्रेटेशन भरे चेहरे के साथ कहने लगता है, अधिकार अगर तुम्हें राही जैसी कोई लड़की फ्यूचर में मिले ना तो तुम उसे तुरंत छोड़ देना। ऐसी लड़कियां सर दर्द होती हैं, उन्हें पैसा पावर प्रॉपर्टी नहीं चाहिए होती है, उन्हें तुम्हारा टाइम चाहिए होता है। पूरे दस साल में राही के साथ एक शादीशुदा जिंदगी में रहा था, लेकिन उसके बाद भी वह कमीनी मुझे छोड़कर चली गई। अधिकार एक मिस्टीरियस मुस्कान के साथ हाँ में सर हिलाते हुए कहता है, ठीक है, मैं इस बात का ध्यान रखूंगा और इस बात का भी ध्यान रखूंगा कि आपकी लाइफ पर इन सब का कोई असर ना पड़े। वैसे आप अपनी वाइफ को वापस कब ला रहे हैं? बहुत जल्द, बहुत जल्द वह मेरे पास वापस होगी। मैं उसे इतनी आसानी से खुद से दूर जाने नहीं दूंगा। विक्रांत ये कहता है तो अधिकार ने हंसते हुए कहा, ठीक है, चलिए बहुत हो गई बातें, अब थोड़ी बिजनेस की भी बात की जाए। करीब दो घंटे तक अधिकार और विक्रांत एक दूसरे के साथ बिजनेस की बात कर रहे थे, लेकिन उनके बिजनेस की बातें तो अगले एक घंटे में ही खत्म हो गई थी। उसके बाद जो बातें थी वह ये थी कि विक्रांत हैरान हो रहा था ये सोचकर कि अधिकार उसे ऐसे ऑफर दे रहा है जिसे विक्रांत कभी नहीं ठुकरा सकता है। वह बिजनेस में घाटा उठाने को तैयार है, लेकिन विक्रांत को पूरे प्रोजेक्ट में सिर्फ फायदा ही फायदा होगा। इससे अच्छा विक्रांत के लिए और क्या था। उसने तुरंत इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया और कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन कर दिए। अब उस रिफाइनरी प्रोजेक्ट पर दो पार्टनर थे, एक विक्रांत और दूसरा अधिकार, और दोनों के शेयर्स बराबर के थे। लेकिन अगर घाटा होगा तो अधिकार अकेले उठाएगा और फायदा होगा तो विक्रांत को ज़्यादा बड़ा हिस्सा मिलेगा। मीटिंग खत्म करने के बाद वह दोनों ऑफिस से बाहर निकलते हैं और अधिकार लिफ्ट की तरफ बढ़ते हुए कहता है, चलिए बड़े भैया शाम हो गई है, अब मुझे चलना चाहिए। लेकिन विक्रांत उसे रोकते हुए कहता है, अधिकार हमने अभी अभी इतनी बड़ी डील साइन की है, चलो एक साथ चल के डिनर करते हैं। पास में एक बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है, मैं वहाँ के शेफ से बात कर लेता हूँ। वहाँ का शेफ ऑस्ट्रेलिया के बहुत बड़े होटल से कुकिंग सीख कर आया है।
और बहुत अच्छा खाना बनाता है। मुझे पता है तुम्हारे खाने में बहुत नखरे हैं, इसीलिए मैं तुम्हारे हिसाब से ही उनसे कहूँगा वह तुम्हारे लिए खाना बना देंगे। लेकिन अधिकतर हंसते हुए ना में सर हिलाता है और कहता है, नहीं बड़े भैया, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। दरअसल मेरा खाना घर पर मेरा इंतजार कर रहा है। विक्रांत अचानक से अधिकार को देखकर हैरानी से कहता है, घर पर खाना इंतजार कर रहा है, मतलब तुमने कोई प्रोफेशनल शेफ रखा हुआ है क्या घर पर, जो तुम्हारे लिए तुम्हारी पसंद का खाना बनाता है, या फिर तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है जो तुम्हारे लिए खाना बनाती है? विक्रांत ने ये सारी बातें अंदाजा लगाते हुए कही थी, लेकिन अधिकार ने उसके सवाल का कोई जवाब नहीं दिया, पर उसके चेहरे पर एक मिस्टीरियस मुस्कान थी। विक्रांत हंसते हुए कहता है, लगता है तुम किसी फीमेल शेफ को डेट कर रहे हो। अधिकार हंसते हुए नामे सर हिलाता है और कहता है, नहीं बड़े भैया, ऐसा कुछ भी नहीं है, पर मेरे घर पर कोई है जो मेरे लिए खाना बनाती है। विक्रांत हैरान हो जाता है और हैरानी से कहता है, सच में कोई तुम्हारी पसंद का खाना बनाती है? ये तो सच में हैरानी वाली बात है। कभी मिलवाओ उससे हमें भी, हम भी तो देखें ऐसा कौन है जो तुम्हारी पसंद से तुम्हारी मर्जी का खाना बना देती है, वह भी इस तरीके से कि तुम खाने के लिए घर जाने का इंतजार करते हो। अधिकार ने मुस्कुराते हुए कहा, जी बड़े भैया, आप फिक्र मत कीजिए, बहुत जल्दी मैं उसे सबसे मिलवाने वाला हूँ। अधिकार वहां से चला जाता है और उसे छोड़ने के बाद विक्रांत वापस ऑफिस आ जाता है। उसे अधिकार की बातें थोड़ी सी अजीब लग रही थी। उसे किसी के हाथों का खाना इतना पसंद आ गया कि वह उसे खाने के लिए घर जाने की जल्दबाजी मचाने लगा था। हालांकि विक्रांत अच्छी तरह से जानता है कि अधिकार खाने के मामले में कितना नखरीला है। दरअसल जब शालिनी देवी ने अधिकार को ऑफिशियली गोद ले लिया था तो उसके बाद अधिकार हॉस्टल में रहता था और हर साल हॉस्टल की छुट्टियों में वह घर आता था। लेकिन यहाँ आने के बावजूद भी वह कभी भी मेहरा मेंशन रहने के लिए नहीं आया था, बल्कि वह उस घर में जाता था जहाँ पर वह अपनी माँ के साथ रहता था। विक्रांत को पता था कि हॉस्टल में तो फिर भी अधिकार को वह खाना दिया जाता है जो कि मेरा परिवार के द्वारा भेजे गए शेफ उसके लिए बनाते हैं, लेकिन यहाँ पर तो उसके लिए कोई खाना नहीं बनाएगा ना, उसे अकेले ही खुद कुछ खाना होगा और अधिकार उस समय बच्चा भी था, इसीलिए वह अकेले खाना कैसे बनाएगा। उस समय विक्रांत ने नई नई राही को डेट करना शुरू ही किया था और राही विक्रांत के लिए अपने घर से कुछ ना कुछ बनाकर लाती थी। राही बहुत ही सजी हुई सिंपल सी लड़की थी और विक्रांत ने जब ये देखा कि वह उसे इम्प्रेस करने के लिए घर से कुछ बनाकर ला रही है तो वह उसे नाराज नहीं करना चाहता था। दरअसल उसे समय राही का वह अट्रैक्टिव चेहरा विक्रांत को पसंद आ गया था बी और वह राही को अपनी गर्लफ्रेंड बनाकर ही रखना चाहता था, इसीलिए वह राही की खुशी के लिए उसका टिफिन ले लिया करता था, पर उसने कभी भी उस टिफिन को नहीं खाया था, बल्कि टिफिन ले जाकर अधिकार को दे देता था। राही उस समय कुकिंग करना सीख ही रही थी, लेकिन फिर भी वह अपने हिसाब से बहुत अच्छा खाना बनाती थी। धीरे धीरे उसके खाने का स्वाद अधिकार के जबान पर चढ़ जाता है।
और उसके बाद जब अधिकार ने देश विदेश और न जाने कहाँ कहाँ के फेमस शेफ के हाथ का खाना खाया, लेकिन एक बार जो खाना उसने बरसों पहले खाया था उसका स्वाद अभी भी उसके मुंह में था। जब पहली बार राही ने अधिकार के लिए उसके घर पर खाना बनाया था तो अचानक से सालों बाद अधिकार को वही स्वाद अपने मुंह में महसूस होता है जो उसने हाई स्कूल के दिनों में खाया था। अधिकार जब अपने हाई स्कूल की पढ़ाई कर रहा था तब विक्रांत और राही कॉलेज में थे और एक दूसरे को डेट कर रहे थे। लेकिन जब अधिकार अपने हाई स्कूल कंप्लीट कर कर कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए विदेश चला गया, तब उसे पता चला कि विक्रांत की शादी हो गई है। विक्रांत अपने ऑफिस में बैठा हुआ था और उन सब बारे में सोच रहा था। जब वह कॉलेज के दिनों में थे तो अक्सर वो अधिकार को ही राही का बनाया हुआ खाना खिलाया करता था और अधिकार उस खाने को कितने शौक से खा लिया करता था। यही बात विक्रांत को अब थोड़ी अजीब लग रही थी, क्योंकि अधिकार के खाने के नखरे कितने ज़्यादा थे यह उसने देखे थे। फिर उसे किसके हाथ का खाना पसंद आने लगा। तभी विक्रांत को कुछ याद आता है। दरअसल ये बात उस समय की है जब अधिकार के स्कूल की छुट्टियां खत्म हो गई थी और उसे वापस अपने हॉस्टल जाना था। उस वक्त कोई भी उसे छोड़ने के लिए नहीं जा रहा था। विक्रांत और राही उस समय कॉलेज में थे। जब विक्रांत को इस बारे में पता चला तो वह राही को लेकर गाड़ी में एयरपोर्ट निकल जाता है। वो राही को लेकर एयरपोर्ट में आता है और वह देखता है कि अधिकतर दूर एक कुर्सी पर बैठा हुआ है। उसकी फ्लाइट बस थोड़ी ही देर में निकलने वाली है। अधिकार के चेहरे पर एक उदासी थी, पर विक्रांत जल्दी से उसके पास आता है, लेकिन राही वहीं काउंटर के पास ही खड़ी थी। वह उस तरफ नहीं गई क्योंकि उसके पास पासपोर्ट नहीं था। सिक्योरिटी ने उसे वहीं पर रोक लिया था, पर विक्रांत के पास उसका पासपोर्ट था, इसीलिए वह अंदर एयरपोर्ट में चला गया। जैसे ही अधिकार विक्रांत को देखता है वैसे ही वह उसे देखकर खुश हो जाता है। आज विक्रांत उसे कहता है कि जब उसकी कॉलेज की छुट्टियां होगी तो वह उसे मिलने के लिए उसके हॉस्टल जरूर आएगा। लेकिन तभी अधिकार की नज़र राही के ऊपर जाती है। उसे समय राही काफ़ी यंग थी और उसके चेहरे पर एक मासूमियत थी। अधिकार राही को तीखी नज़रों से देख रहा था और उसके नज़रों का पीछा करते हुए विक्रांत ने कहा, वह मेरी गर्लफ्रेंड है। जवानी की दहलीज पर खड़ा अधिकार पहली बार राही को देख रहा है, जो शायद अभी अभी जवान ही हुई थी। उसके चेहरे पर भोलापन, मासूमियत और आंखों में शरारत उसे सब नजर आ रहा था। अधिकार की नज़र राही के ऊपर ठहर गई थी। कच्ची उम्र का यह एहसास जो उसे राही को देखकर हो रहा था, वह उन एहसासों में खो गया था और उसकी नज़र राही के ऊपर से हट ही नहीं रही थी। विक्रांत ने जब अधिकार को बिना पल के झपकाए राही को देखता हुआ पाया तो उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे हिलाते हुए कहा, क्या हुआ अधिकार, क्या सोच रहे हो? अधिकार जल्दी से जेम जाता है और नामे सर हिलाते हुए कहता है, कुछ नहीं भाई, thanks आप मुझे छोड़ने के लिए आए, वरना मुझे लगा इस साल मुझे कोई मिलने ही नहीं आएगा और मैं आपके खाने को बहुत मिस करूंगा। वहाँ हॉस्टल में तो मेरे लिए शेफ है खाना बनाने के लिए, लेकिन आप जैसा खाना लेकर आते थे वैसा खाना मुझे दोबारा कहीं नहीं मिलेगा। उसकी बात सुनकर विक्रांत हंसते हुए कहता है, अरे पागल, वह खाना मैं थोड़ी ना बनाता था, वह तो राही मेरे लिए बनाकर लाती थी, पर वह क्या है ना, मुझे इतना तेल मसाला खाने की आदत नहीं है, इसलिए मैं वह खाना तुम्हें खिला दिया करता था। अगर तुम्हें इतना ही पसंद है तो ठीक है, जब मेरी राही से शादी हो जाएगी तब वह तुम्हारे लिए ऐसा खाना बना दिया करेगी, तब तुम उसके हाथों का खाना कभी कभी खा सकते हो। कभी कभी क्यों भाई, मैं रोज़ नहीं खा सकता हूँ क्या? अधिकार ने अपने बचपने भरे अंदाज में विक्रांत से सवाल किया। तो विक्रांत हंसते हुए कहता है, अरे तुम उसके हाथों का खाना रोज कैसे खा सकते हो? वह तुम्हारे साथ थोड़ी ना रहेगी, वह तो मेरी बीवी होगी तो मेरे साथ रहेगी, इसलिए वह मेरे लिए खाना बनाएगी। तुम कभी कभी हमारे घर आकर उसके हाथों का खाना खा सकते हो। और फिर अधिकार की नज़र एक बार फिर से राही पर जाती है, जो बाहर सिक्योरिटी के पास ही खड़ी थी और विक्रांत के बाहर आने का इंतजार कर रही थी। तभी अधिकार की फ्लाइट आ जाती है और वह अपनी फ्लाइट की तरफ चला जाता है, लेकिन जाने से पहले वह बार बार पलटकर राही को देख रहा था। लेकिन विक्रांत को अचानक से याद आ जाता है कि वह राही को लेकर जब अधिकार को एयरपोर्ट पर सी ऑफ करने गया था तब अधिकार उसे किस तरीके से देख रहा था। वह याद आने के साथ ही विक्रांत अपने ऑफिस में बैठा हुआ कुछ सोचने लगता है, लेकिन तभी अपने ख्याल को झटकते हुए खुद ही के बेवकूफ़ी भरे सवाल को सोचते हुए कहता है, मैं भी ना कैसे बच्चों जैसी बातें सोचता रहता हूँ। अधिकार और राही, ये हो ही कैसे सकता है? मतलब वह लोग कभी मिले भी नहीं है, एक दूसरे को जानते भी नहीं है, और राही कौन सा बहुत अच्छा खाना बनाती थी जो उसके खाने के लिए अधिकार इस तरीके की हरकतें करेगा। नहीं नहीं, यह मेरे दिमाग का फालतू का ख्याल है, ऐसा कुछ नहीं हो सकता है। वैसे भी राही अधिकार से उम्र में कितनी बड़ी है, अधिकार के लिए कोई भी उसकी उम्र की लड़की मिल जाएगी। वह क्यों राही जैसी उम्रदर औरत को पसंद करना चाहेगा? ये बस मेरे दिमाग का फालतू का वहम है। लगता है काफ़ी दिनों से मैं खुद उसके बारे में इतना सोच रहा हूँ, इसलिए मेरे दिमाग ने मुझे ऐसा सोचने पर मजबूर कर दिया है। पर मुझे राही के लिए परमानेंट सॉल्यूशन निकालना ही होगा। एक तरफ मॉम है जो मुझे दूसरी शादी के लिए फोर्स कर रही है, पर मुझे दूसरी शादी करनी ही नहीं है, क्योंकि मैं अच्छी तरह से जानता हूँ हमारी सोसाइटी में जो लड़कियाँ हैं जिनसे माँ मेरी शादी करवाना चाहती है वह सारी की सारी गोल्ड डिगर है। सब पैसों के पीछे भागती है और पैसों के लिए मरती हैं। पर राही ऐसी नहीं थी, ना तो उसे पैसों में इंटरेस्ट था और ना ही वह पैसों के पीछे भागा करती थी। बस यही एक वजह है कि मुझे राही अपनी ज़िंदगी में वापस चाहिए। मुझे कोई दूसरी लड़की अपने घर में नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ वही चाहिए। इसीलिए तो मैंने अभी तक डिवोर्स पेपर पर साइन नहीं किया है, क्योंकि राही मुझसे दूर नहीं जा सकती है। मैं उसे कभी खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। उसे कुछ दिन बाहर की ज़िंदगी जीनी है ना, तो जी ले। उसे भी पता चल जाएगा तकलीफ किसे कहते हैं, दर्द किसे कहते हैं, पैसों की ज़रूरत किसे कहते हैं। और वह खुद मेरे पास घुटनों की बल गिरती आएगी, तब मेरी जीत होगी। क्योंकि अगर मैं उसके पास गया और यह बोला कि मुझे उसकी ज़रूरत महसूस होती है, तो वह जीत जाएगी और मैं उसे जीतने नहीं दूंगा। अपने दिल और दिमाग में ऐसे घटिया सोच रखते हुए विक्रांत राही को हराने की प्लानिंग करने लगा।
तो वहीं दूसरी तरफ अधिकार की हंसी ही नहीं रुक रही थी। वह अपने घर की तरफ ड्राइव करता हुआ जा रहा था और विक्रांत से उसके अफेयर्स और राही के साथ उसके रिश्ते को लेकर अधिकार ने जो कुछ भी सवाल किए थे, विक्रांत टेंशन में उन सब का जवाब दिए जा रहा था। विक्रांत को लगा कि वह अपने दिल का बोझ हल्का कर रहा है, पर उसे क्या पता था कि दरअसल वह अपने दिल का राज किसी के सामने रख रहा है। अधिकार पूरे रास्ते जोर जोर से हंस रहा था। उसकी गाड़ी में सिर्फ उसकी हंसी ही गूंज रही थी और कुछ भी नहीं। अचानक से वह गाड़ी को बिल्डिंग के नीचे रोक देता है। उसकी नज़र अपने अपार्टमेंट पर जाती है और वो घूर कर अपने अपार्टमेंट को देखते हुए कहता है, मेरे परिवार को लगता है कि उन्होंने मुझ पर एहसान किया है और तुम्हें लगता है कि मैंने तुम पर एहसान किया है, पर ऐसा है ना कि किसी ने किसी पर कोई एहसान नहीं किया है। सब लोग अपने फ़ायदे के लिए कुछ ना कुछ करते हैं। मेहता परिवार ने गोद लेकर पढ़ लिख कर अपने नाम को मिट्टी में नहीं मिलने दिया, यह उनका फ़ायदा था, और तुम्हें यहाँ रखकर तुम्हारा इस्तेमाल करना यह मेरा फ़ायदा है। अधिकार के चेहरे पर कुछ मिस्टीरियस से रहस्य थे। वह अपनी गाड़ी से बाहर निकलता है और सीधे अपने अपार्टमेंट की तरफ चला जाता है। जैसे ही वह अपार्टमेंट के अंदर दाखिल होता है, उसने पूरे हॉल में नज़र दौड़ाई, लेकिन हॉल खाली था। फिर उसने डाइनिंग टेबल की तरफ देखा, वह भी खाली था। ऐसा देखकर उसे थोड़ी सी हैरानी हुई। उसे लगा राही ने उसके लिए डिनर बनाया होगा और डिनर डाइनिंग टेबल पर लगाकर इंतजार कर रही होगी, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था। ना तो डाइनिंग टेबल पर डिनर था और ना ही राही उसका इंतजार कर रही थी। ये देखकर उसके हाथों की मुखिया कस गई और चेहरे पर गुस्सा पर आया। अधिकार दरवाजे के पास खड़ा है और पूरे हॉल में जोर से चिल्लाते हुए राही को आवाज़ देने लगा, राही, राही, कहाँ हो तुम? मेरे सामने आओ अभी इसी वक्त। राही अपने कमरे में थी और चिक्की का होमवर्क उसे कंप्लीट करने में उसकी मदद कर रही थी। राही को खुशी थी चिक्की की क्लास टीचर ने आखिरकार चिक्की और जय सोनी को अलग अलग बिठाना शुरू कर दिया है, ताकि वह दोनों फिर से एक दूसरे के साथ ना लड़े और एक दूसरे के साथ हो रही लड़ाई उनकी पढ़ाई ना खराब हो। राही चिक्की का होमवर्क कंप्लीट कर रही थी और उसके बैग में उसकी नोटबुक रख रही थी। तभी चिक्की ने अपना होमवर्क छोड़कर राही से कहना शुरू किया, मम्मी पड़ोसी अंकल ऊपर वाले फ्लोर पर है क्या? राही ने ना में सर हिलाया और उसकी बैग में बुक को रखते हुए कहा, नहीं, वह अभी अपने घर पर नहीं है। दरअसल वह एक ज़रूरी काम से बाहर गए हैं और शायद आज रात घर भी नहीं आएंगे, इसीलिए तुम उनसे बाद में मिल लेना। उनसे कौन मिलना चाहता है? वह बुरे वाले पड़ोसी अंकल है, मुझे उनसे नहीं मिलना है। उनके दिमाग में बस मम्मी को परेशान करने के ख्याल चलते रहते हैं। लेकिन चिक्की अपनी मम्मी की हिफाजत करेगी। वह उन पड़ोसी अंकल को अपनी मम्मी को परेशान करने नहीं देगी और अगर उन्होंने ऐसा किया तो चिक्की छोटा भीम से उनकी कंप्लेंट करेगी। चिक्की ने एक अकड़ के साथ कहा। तो राही हैरान हो जाती है और उसे देखकर हंस देती है। चिक्की बेड से नीचे उतर जाती है और कहती है, मैं तो इसीलिए पूछ रही थी कि अगर पड़ोसी अंकल ऊपर हुए तो मैं ऊपर नहीं जाऊंगी और ना ही आपको ऊपर वाली मंजिल पर जाने दूंगी। वह पड़ोसी अंकल बहुत बुरे हैं, आपको डांटते हैं। राही ने चिक्की को समझाते हुए कहा, नहीं बेटा, ऐसा नहीं कहते हैं। वह पड़ोसी अंकल जो है ना, वह मम्मी के बॉस हैं।
मम्मी उनके लिए काम करती है। अगर वह ऐसा नहीं करेगी तो पड़ोसी अंकल उन्हें जॉब से निकाल देंगे और इस घर से भी। चिक्की को समझा ही रही थी कि तभी उसके कानों में अधिकार के चिल्लाने की आवाज़ आती है, जो कि हॉल में खड़ा होकर चिल्ला रहा था। उसकी आवाज़ सुनकर चिक्की डर जाती है और राही से लिपट जाती है। राही उसे संभालते हुए कहती है, नहीं डरने की ज़रूरत नहीं है। देखो वह बाहर आ गए हैं और मुझे बुला रहे हैं। शायद उन्हें कुछ काम होगा। तुम एक काम करो, यही बैठो और होमवर्क कंप्लीट करो, मैं थोड़ी ही देर में आती हूँ। चिक्की को बिठाकर राही बाहर हॉल में आती है, पर आते वक्त वह यही सोच रही थी कि अधिकार इतनी जल्दी घर कैसे आ गया है। उसने तो सोचा था कि अधिकार आज घर ही नहीं आएगा, लेकिन अभी तो ठीक से आठ भी नहीं बजे हैं और अधिकार घर आ गया है। जब वह हॉल में गई तो देखती है अधिकार गुस्से में बैठा हुआ है। उसने अधिकार के पास जाकर कहा, जी सर, आपने मुझे बुलाया। आपको कुछ काम था मुझसे? डिनर कहाँ है? तुमने मेरे लिए खाने को कुछ भी नहीं बनाया है। मुझे भूख लग रही है और यहाँ पर कुछ भी नहीं है खाने के लिए। तुम्हें पता है ना, मेरे लिए खाना बनाना तुम्हारा काम है। तो फिर तुमने खाना क्यों नहीं बनाया मेरे लिए? अधिकार एकदम गुस्से में भड़क उठा था। इतना गुस्से में अधिकार को देख राही हैरान हो जाती है। वह एक दिन के लिए इतना चिल्ला रहा है। ऐसी हरकतें तो चिक्की किया करती थी। जब उसे भूख लगती थी तभी वह ऐसी पागलों की तरह चिल्लाती थी। लेकिन राही ने धीरे से सांस ली और अधिकार से कहा, सर मुझे लगा कि आप आज रात घर नहीं आएंगे। आप ऑफिस से निकलते वक्त इतनी जल्दबाजी में थे कि आपने मुझे या ग्लोरिया को कुछ भी नहीं कहा और सीधे ऑफिस से निकल गए। इसी से हमें लग कि आज रात आप शायद घर नहीं आएंगे, इसलिए मैंने खाने को कुछ भी नहीं बनाया है। अधिकार गुस्से में कहता है, क्या मैंने ऐसा कहकर गया था कि मैं आज रात को का घर नहीं आऊँगा? नहीं ना, ना मैंने तुमसे ऐसा कुछ कहा और ना ही ग्लोरिया से ऐसा कुछ कहा। तो फिर तुमने अपने मन से कैसे इस बात को सोच लिया कि मैं आज रात खाने पर घर ही नहीं आऊँगा? राही घबरा जाती है, पर उसने अधिकार को देखते हुए कहा, वह दरअसल अगर आप किसी बिजनेस मीटिंग के लिए गए थे तो मुझे या फिर ग्लोरिया को अपने साथ ले जाते, पर आप अकेले गए थे, इसी से हमें लगा कि शायद आप अपनी किसी पर्सनल मीटिंग के लिए गए हुए हैं और आज रात घर नहीं आएंगे। पर कोई बात नहीं, अगर आप आ गए हैं तो मैं फिर भी आपके लिए डिनर बना देती हूँ। बताइए आप क्या खाएंगे? अधिकार का दिमाग गुस्से में फटा जा रहा था। वह गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है, जो भी तुम बहुत जल्दी बना सकती हो बनाकर लाओ, मुझे भूख लग रही है। तुम्हें पता है मुझे एक बड़े बिजनेसमैन ने खाने के लिए ऑफर किया था, लेकिन मैंने उसे मना कर दिया और अब घर आकर क्या देख रहा हूँ कि खाना ही नहीं बना हुआ है। एक बात कान खोल कर सुन लो राही, सुबह हो, दोपहर हो, शाम हो या रात हो, अगर मैं घर नहीं भी आ रहा हूँ तो भी तुम्हें मेरे लिए डिनर बनाना ही है। आई बात समझ में? राही एकदम से डर जाती है, पर वह जल्दी से हाँ में सर हिलाते हुए तेज कदमों से रसोई की तरफ जाती है और जल्दी जल्दी सामान निकाल कर अधिकार के लिए कुछ बनाने लगती है। अधिकार जब उसे ऐसा करता हुआ देखता है तो कहता है, जहां मैं इतनी देर भूखा रह सकता हूं वहां थोड़ी देर और रह सकता हूं।
लेकिन जो भी कर रही हो आराम से करो, सामान क्यों खराब कर रही हो? राही घबराते हुए हाँ में सर हिलाती है और फिर धीरे धीरे उसने सामान निकालना शुरू किया। उसे याद आता है कि जब विक्रांत के लिए खाना बनाया करती थी तो विक्रांत ज़्यादातर बाहर से ही खाना खाकर आता था, इसलिए धीरे धीरे करके राही ने उसके लिए खाना बनाना ही बंद कर दिया था। विक्रांत जब भी राही के हाथों का खाना खाता तो उसे प्लेट पर थूक देता और इस दुनिया का सबसे घटिया और वाहियात खाने का दर्जा देता था। यहाँ तक कि वह राही से ये भी कहता था कि खाना बनाकर वह बस राशन की बर्बादी ही कर रही है। एक बार उसने विक्रांत के किसी प्रोजेक्ट की खुशी में उसके लिए रसगुल्ले बनाए थे और विक्रांत ने वह सारे रसगुल्ला जमीन पर फेंक दिए थे। उस समय विक्रांत का चेहरा गुस्से में भड़क उठा था, क्योंकि उसने राही पर नाराजगी जताते हुए ये कहा था कि आइंदा से उसके लिए कुछ भी ना बनाएं। पर आज जब अधिकार उस पर नाराज हो रहा है ये कहकर कि उसने कुछ नहीं बनाया तो राही एकदम से डर गई थी, क्योंकि इस वक्त अधिकार में उसे विक्रांत का चेहरा नजर आ रहा था। वह भी इतने ही गुस्से में उससे बात किया करता था। राही किचन में खड़े होकर अधिकार के लिए कुछ खाने को बना रही थी, लेकिन अधिकार भूख से इतना ज़्यादा पगलाया हुआ था कि वह राही को सुनाने का एक मौका नहीं छोड़ रहा था। तुम्हें जॉब देने से पहले मैंने साफ साफ बता दिया था कि तुम्हें तीनों टाइम मेरे लिए खाना बनाना होगा, और अपने दिमाग से कुछ भी सोचकर तुमने आज मेरे लिए डिनर नहीं बनाया है। तुम्हें पता है मुझे कितना गुस्सा आ रहा है। मेरा मन कर रहा है कि मैं इस वक्त किसी का खून कर दूं। तुम इतनी केयरलेस कैसे हो सकती हो? तुम्हें इतना भी अंदाजा नहीं है कि चलो मैं अगर अभी घर नहीं आ रहा हूं तो रात में घर आऊंगा, और रात में घर आऊंगा तब मुझे भूख लगेगी तो मैं क्या खाऊंगा? तुम मेरे लिए कुछ बनाकर नहीं रख सकती थी? पाउटिंग। राही के कानों में अधिकार की बात तो जा रही थी, लेकिन वह उसकी बातों का कोई जवाब नहीं दे रही थी। किचन में इधर से उधर होते हुए वह सिर्फ अपना काम किए जा रही थी। उसने जल्दी से अधिकार के लिए वेज फ्राइड राइस और मशरूम की ग्रेवी बनाई थी। ऐसा नहीं था कि राही को गुस्सा नहीं आ रहा था, लेकिन वह अपना गुस्सा जाहिर नहीं कर रही थी। उसने अपने मन में ही चिल्लाते हुए कहा, हाँ तो मुझे क्या सपना आ रहा है कि तुम घर नहीं आ रहे हो? मतलब दोनों तरफ से ही मुझे ही सुनने को मिल रहा है। पहले तो तुमने मुझे धोखे से वह कार्ड दिया और उसके बाद मुझसे कहा कि अगर मैं उससे शॉपिंग करूंगी तो तुम मुझ पर दस गुना ज़्यादा चार्ज लगाओगे। तो क्या मैं पागल हूँ जो तुम्हारे कार्ड से तुम्हारे लिए कुछ खाने का सामान खरीदूंगी और उसके बाद जनाब कहीं चले जाते हैं, किसी को कुछ बताते भी नहीं, घर आएंगे भी या नहीं ये भी नहीं बताते हैं, और अब घर पर आकर मुझसे कह रहे मैंने खाने को कुछ नहीं बनाया है। अरे फालतू में खाना बनाकर सामान की बर्बादी करनी है क्या? राही अपने मन में ये सब बड़बड़े जा रही थी, क्योंकि उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी अधिकार के सामने कुछ कहने की। लेकिन अधिकार इतनी बार बोलने के बाद थक गया था, उसका गला सूख गया था। वह राही को देख रहा था, कैसी लड़की है ये, इतनी देर से उसकी बातें सुने जा रही है, लेकिन अभी तक उसे पलटकर जवाब नहीं दिया। वह गुस्से में किचन में आता है और राही की बाजू पकड़कर उसे अपनी तरफ करते हुए कहता है, पागल हो गई हो क्या? मैं इतनी देर से तुम्हें बातें सुनाई जा रहा हूँ और तुम उसका कोई जवाब भी नहीं दे रही हो। अरे कम से कम मेरे सवालों का जवाब तो दो। उद्धरण चिन्ह। राही ने धीरे से अधिकार को देखते हुए इशारा करके उसे काउंटर की तरफ देखने के लिए कहा।
अधिकार ने उस तरफ देखा तो उसका खाना तैयार था। राही धीरे से कहती है, खाना तैयार है, खा लीजिए। पागल हो गई हो क्या? मैं तुम्हें इतना कुछ बोले जा रहा हूँ, तुमने मुझे एक बार भी जवाब नहीं दिया। ये तुम्हारी आदत है या जानबूझकर मेरे सामने अच्छा बनने का नाटक कर रही हो? अधिकार एकदम गुस्से में चिल्लाते हुए राही से सवाल कर रहा था, क्योंकि राही ने उसे कुछ भी नहीं कहा था। वह उसके सामने एक शब्द नहीं बोली, उल्टा चुपचाप उसकी बातों को सुनती रह गई थी। मेरी मम्मी के ऊपर चिल्लाना बंद करो गंदे पड़ोसी अंकल। अधिकार और राही एक साथ अपना चेहरा घुमाकर उस तरफ देखते हैं जहां पर चिक्की अपने हाथों में अपना पेंसिल बॉक्स लिए हुए खड़ी थी। उसने गुस्से में अपने कदम किचन की तरफ बढ़ाए और सीधे वहां पर आकर उसने अपना पेंसिल बॉक्स ओपन किया और उसमें हाथ आने वाली हर चीज़, पेंसिल, रबर, शॉर्पनर, कलर और जो कुछ भी उसके हाथ में आ रहा था वह सब कुछ वह एक एक करके अधिकार के ऊपर फेंके जा रही थी। मेरी मम्मी से दूर रहो गंदे पड़ोसी अंकल, मेरी मम्मी को डांटना बंद करो वरना मैं आपको मारूंगी। अधिकार के हाथ राही के शोल्डर से ढीले पड़ जाते हैं और वह खुद के चेहरे को छुपाने की कोशिश करता है, क्योंकि चिक्की अपनी पेंसिल और कलर सीधे अधिकार के चेहरे की तरफ ही फेंक रही थी। राही डर जाती है। वह जल्दी से चिक्की के पास आती है और उसे गोद में उठाते हुए अधिकार को देखती है। अधिकार ने हैरानी से राही और चिक्की को देखा तो राही जल्दी से अपना सर हल्का सा झुकाती है, जैसे कि अधिकार से माफ़ी मांग रही हो, और तुरंत चिक्की को गोद में लेकर वह कमरे में भाग जाती है। अधिकार हैरानी से उस तरफ देखता रह जाता है और राही चिक्की को लेकर कमरे के अंदर भाग जाती है। अधिकार ने सोचा नहीं था कि वह राही पर इस तरीके से नाराज होगा और उसे इतना कुछ सुना देगा। अधिकार को अब खुद के किए पर गुस्सा रहा था। उसने गुस्से में एक नज़र उस खाने की प्लेट को देखा। सारा खाना राही ने उसकी बातें सुनते हुए बनाया था। अब इस खाने को का मन तो अधिकार का भी नहीं था। उसने एक गहरी सांस छोड़ी और एक पश्चाताप और आत्मग्लानि के साथ वह अपने कमरे में वापस आ गया। अधिकार को खुद के किए पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। कमरे में आकर वह सोफे पर बैठ जाता है और अपने सर को पकड़कर धीरे धीरे अपनी उंगलियों से सर को मालिश देते हुए खुद के गुस्से पर काबू करने लगता है। सीट यार, क्या ज़रूरत थी मुझे उससे वह सब कहने की? क्या मैंने उसे बहुत ज़्यादा बातें सुना दी है? मेरा उस पर चिल्लाने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन उसकी हरकतों ने मुझे गुस्सा दिला दिया था। वह मुझे जानबूझकर गुस्सा दिलाती है। हाँ, मुझे पता है कि मैं विक्रांत जैसा अभी बहुत अमीर और ताकतवर नहीं हूँ, लेकिन मैं वह बनने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा हूँ। इतनी बड़ी कंपनी को मैंने अपने बलबूते पर शुरू किया है, इसके लिए मेरी मदद किसी ने नहीं की है। अधिकार खुद के अंदर ही बड़बड़े जा रहा था, लेकिन वह अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाया। उसने अपने हाथों का मुक्का बनाया और पास की दीवार पर दे मारा और अपने हाथों के गुस्से को वह दीवार पर तब तक मारता रहा जब तक उसका हाथ लहूलुहान नहीं हो गया। वह बुरी तरह से दर्द से तड़प रहा था। उसका पूरा हाथ घायल हो चुका था और उसमें से खून निकल रहा था। लेकिन अधिकार को इन सब की परवाह नहीं थी, बल्कि वह तो राही के लिए जो उसने नाराजगी जताई थी उसके लिए खुद को सजा दे रहा था। ऐसा नहीं हो सकता है, मुझे उसकी परवाह नहीं करनी है, उसके आंसू मुझे इफेक्ट नहीं कर सकते हैं। अधिकार अपने मन में ये सोचता हुआ सोफे पर बैठ जाता है और सोफे पर लेट जाता है।
उसने अपने घायल हाथ की कोहनी को अपनी आंखों पर रख लिया और अपनी आंखें बंद कर ली। उसकी आंखों के सामने अभी थोड़ी देर पहले किचन में खड़ी राही का चेहरा आ जाता है, जो अधिकार के दडांट की वजह से शायद रोने की कगार पर थी, पर उसने अपने आंसुओं को रोक रखा था। राही का वह चेहरा देखकर अधिकार निशब्द हो गया था और वह उसे कुछ कह ही नहीं पाया। तब जाकर उसे विश्वास हुआ कि उसने राही को कितना कुछ सुना दिया था। राही के कमरे में राही पूरे समय चिक्की को अपने गोद में लेकर इधर से उधर टहलने की कोशिश कर रही थी। दरअसल उसकी नज़रें बराबर दरवाजे पर लगी हुई थी। उसे लगा कि इतनी नाराजगी के बाद अधिकार कमरे में आकर उस पर और चिक्की पर गुस्सा करेगा और इसीलिए अंदर आने के साथ ही उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। वह अंदाज़ा लगा रही थी कि किसी भी पल अधिकार कमरे में आने के लिए उसके दरवाजे पर दस्तक देगा, लेकिन काफ़ी देर बाद भी उसके दरवाजे पर कोई दस्तक नहीं हुई। लेकिन राही अभी भी दरवाजे पर ही देख रही थी। वह चिक्की को लेकर बेड के किनारे पर बैठ गई। राही ने चिक्की को बेड पर आराम से बैठा दिया, पर उसका चेहरा अभी भी गुस्से में भरा हुआ था। वह गुस्से में राही को देखते हुए कहती है, मम्मी वह पड़ोसी अंकल बहुत बुरे हैं। वह डैडी के भाई नहीं हो सकते हैं। वह मेरे डैडी जितने अच्छे नहीं है। चिक्की तो बच्ची थी, लेकिन राही अपने मन में चिक्की की बातों को सोचते हुए कहती है, तुम्हें क्या बताऊं कि अधिकार कितना ही बुरा क्यों ना हो, लेकिन तुम्हारा बाप उसके सामने दस गुना ज़्यादा बुरा इंसान है। इस दुनिया का सबसे जाहिल और घटिया इंसान है। उसने इस बात को अपने मन में इसीलिए कहा था क्योंकि वह नहीं चाहती थी कि चिक्की को उसके बाप की सच्चाई पता चले। वो उसे चोट नहीं पहुंचाना चाहती थी और एक बेटी के दिल में जो उसके पिता की एक अच्छी और साफ छवि है, उसे खराब नहीं करना चाहती। राही ने चिक्की को बेड पर सीधे लेटाया और उसका सर तकिए पर रखते हुए कहा, अच्छा ठीक है, बहुत बातें हो गई है, चलो अब तुम चुपचाप सो जाओ, कल सुबह स्कूल भी जाना है ना। लेकिन चिक्की दोबारा से उठकर बैठ जाती है और राही को देखकर कहती है, मम्मी आप किचन में रो रही थी ना? मैंने आपको रोते हुए देखा है। पड़ोसी अंकल ने आपको डांटा है, इसलिए आप रो रही थी ना? नहीं बेटा, मैं रो नहीं रही थी। दरअसल मैंने किचन में कुछ बनाया था और उसी का धुआं मेरी आंख में लग गया था, जिसकी वजह से मेरी आंखों में पानी आ गया था और अंकल बस मेरी मदद कर रहे थे। उन्होंने मुझे डांटा नहीं था, बल्कि वह तो मुझे समझा रहे थे कि मुझे आराम से काम करना चाहिए। राही नहीं चाहती थी कि चिक्की अधिकार को लेकर कोई भी गलत विचार अपने मन में रखे और कल को वह अधिकार के ऊपर गलत तरीके से इल्ज़ाम लगाकर उससे बात करें, और अगर अधिकार नाराज हो जाएगा तो राही को घर से भी निकाल सकता है और नौकरी से भी। राही के इसके अलावा और कोई चारा नहीं था। वह चिक्की के लिए उससे झूठ बोलने के लिए भी तैयार हो गई थी। उसे मालूम था कि वो उस पर भरोसा करती है, लेकिन चिक्की अपनी माँ को हैरानी से देख रही थी। वह अपनी माँ की बातों को समझने की कोशिश कर रही थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसकी माँ जो कह रही है वह सच है। राही ने जब देखा कि चिक्की उसे असमंजस और शंका भरी नज़रों से देख रही है तो राही ने इस बात को दूसरी दिशा में ले जाने की कोशिश की। वह जल्दी से अंगड़ाई लेती है और तकिए पर अपना सर रखते हुए कहती है, मुझे तो बहुत जोर से नींद आ रही है, अगर मैं सो गई तो किसी को अपनी गोदी में सर करके नहीं सुलाऊंगी। चिक्की के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ जाती है और वह राही के सीने से लिपट जाती है।
उसने अपने पैरों को राही के कमर पर रख दिया और पूरी तरीके से राही के ऊपर चढ़कर वह अपनी आंखें बंद करके करते हुए कहती है, good night mummy, good night my princess. Rahi ने चिक्की के माथे को किस किया और उसे सहलाते हुए उसे सुलाने लगी। थोड़ी ही देर में चिक्की को जल्दी नींद आ गई और वह थोड़ी ही देर में सो गई। राही को जब एहसास हो जाता है कि चिक्की पूरी तरह से सो गई है तो उसने धीरे से उसके हाथों को अपने कंधे से हटाया और धीरे से चिक्की को बिस्तर पर सुला देती है। वह उसे ठीक से बिस्तर पर सुलाती है और उसे चादर से ढक देती है। कमरे का एस बड़ी ही उसने टेम्परेचर पर रखा और धीरे से कमरे से निकल जाती है। वह डरते हुए कैमरे से बाहर निकलती है और हॉल में आती है। उसे लगा अधिकार अभी भी हॉल में उसका इंतजार कर रहा होगा, पर उसने देखा अधिकार इस समय हॉल में नहीं है। यह महसूस करते ही राही ने राहत की सांस ली। राही को अब ऊपरी मंजिल पर जाने से डर लग रहा था, लेकिन उसे वहां जाना तो था ही, क्योंकि अधिकार के गुस्से का सामना वह कर चुकी थी और वह फिर से उसके गुस्से का सामना नहीं करना चाहती थी। कम से कम कल सुबह चिक्की के सामने तो बिल्कुल भी नहीं। इसके लिए जो बात थी उसे आज ही खत्म करनी थी। वह धीरे धीरे करके सीढ़ियां चढ़ती है, लेकिन वह अपने आप में यही सोच रही थी कि उसने ऐसा क्या गलत किया है कि अधिकार उसे डांट रहा था। क्या बस यह इसीलिए था कि उसने अधिकार के लिए रात का खाना नहीं बनाया था? पर चाहे जो भी हो, राही ने सोच लिया था कि वह अधिकार से मिलकर उससे माफ़ी मांगेगी और उसने जो भी गलती की है उसे सुधारने की कोशिश करेगी। वह धीरे धीरे करके अधिकार के कमरे में जाती है और धीरे से दरवाज़ा खोलकर उसके कमरे में दाखिल हो जाती है। उसके कमरे में सारी लाइट्स ऑफ थी, बस एक मध्यम रोशनी ने उस कमरे को हल्का सा रोशन किया हुआ था। राही ने पूरे कमरे को इधर से उधर देखना शुरू किया, लेकिन अधिकार उसे बेड पर नजर नहीं आता है। राही ये देखकर हैरान हो जाती है। अधिकार इतनी रात को अगर अपने बेड पर नहीं है तो कहाँ है? तभी उसकी नज़र सोफे पर जाती है। वह देखती है अधिकार सोफे पर अपनी आंखें बंद किए हुए लेटा है। वह धीरे से अधिकार के पास जाती है तो देखती है कि अधिकार अपने हाथ की कोहनी को अपनी आंखों पर बंद किए हुए सोफे पर ही सो गया है और शायद वह इस वक्त बहुत गहरी नींद में सो रहा है।